नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे साथ में। और आज अपना टॉपिक है गोल्जी बॉडीज। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले गोल्जी बॉडीज की जो खोज है वो की थी कैमिलो गोल्जी नामक साइंटिस्ट ने 1898 में, तो उनके नाम पे ही इसकी इसका जो नाम है गोल्जी बॉडीज रख दिया गया। ये आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है याद रखने के लिए, क्योंकि कभी भी ये एमसीक्यू क्वेश्चन जो होते हैं उनके अंदर पूछ लिया जाता है कि गोल्जी बॉडीज की खोज किसने की और कब की, ठीक है। या फिर इसको घुमा के ऐसे भी पूछ सकते हैं कि कैमिलो गोल्जी या फिर गोल्जी बॉडीज का नाम है कौन से वैज्ञानिक के नाम के ऊपर रखा गया। नेक्स्ट, ये जो गोल्जी बॉडीज है वो यूकैरियोटिक सेल में प्रेजेंट होते हैं, केवल और केवल प्रोकैरियोटिक सेल जो होती है उसके अंदर एब्सेंट होते हैं। लेकिन यूकैरियोटिक सेल के अंदर भी कुछ ऐसी जगह जहाँ पे प्रेजेंट नहीं होते, जैसे कि ह्यूमन आरबीसी यानी रेड ब्लड सेल्स में नहीं होते, सीव ट्यूब्स इन प्लांट्स यानी प्लांट्स के अंदर जो चलनी नलिकाएं होती है उनके अंदर ये एब्सेंट होते हैं, फंगस के अंदर नहीं होता और प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर नहीं होता। प्लांट सेल जहाँ पर आती है तो प्लांट सेल के अंदर इसका नाम हम गोल्जी बॉडीज नहीं पढ़ते। प्लांट सेल में इसका जो नाम होता है वो होता है डिक्टियोसोम, ठीक है। ये डिक्टियोसोम कहलाता है प्लांट सेल के अंदर। ये जो गोल्जी बॉडीज है वो मिलकर बना होता है प्रोटीन से, लिपिड से एंड एंजाइम से, इन तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है, जो कि मोस्टली सभी ऑर्गेनेल्स जो होते हैं कोशिका के वो इन्हीं तीन चीज़ों से मिलकर बने होते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में हम देखते हैं इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्ट्रक्चर एक बना हुआ है, मैं आपको समझाता हूँ, एक एक पॉइंट आपका क्लियर करता हूँ। सबसे पहला पॉइंट है इसके अंदर it is network of membrane bound vesicles and cisternae, ठीक है। ये सिस्टर्नी एंड वेसिकल्स का नेटवर्क है। तो यहाँ पर आप जानते हैं सिस्टर्नी कौन से, ट्यूबुल लाइक जो स्ट्रक्चर आपको दिख रही है ये सिस्टर्नी है, ठीक है। और इन जो सिस्टर्नी के अंदर का ये जो स्पेस आपको दिख रहा है वो है ल्यूमेन। ये हम Endoplasmic Reticulum में पहले भी पढ़ चुके हैं। अब यहाँ पे जो आपको राउंड शेप दिख रही है ये होती है वेसिल्स, ठीक है। ये वेसिल्स होती है, ये ये जो राउंड शेप आपको जितनी भी दिख रही है ये सारी वेसिल्स वेसिल होती है, वेसिल्स होती है। तो ये इस एक तरह से इनका नेटवर्क है। दूसरा पॉइंट है कि cisternae arranged parallel to each other. अरे पैरेलल का मतलब होता है जैसे देखिए एक के सामने दूसरा, जैसे ये लाइनिंग है एक के सामने दूसरे के साथ में अरेंज की हुई है, तो ये एक दूसरे के पैरेलल है, ठीक है। इसी प्रकार देखिए आप यहाँ पर जो सिस्टर्नी है एक के सामने दूसरी सिस्टर्नी है वो अरेंज की हुई है, ठीक है, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, ठीक है, इस प्रकार से अरेंज की हुई है, तो ये एक दूसरे के साथ पैरेलल अरेंज है, ठीक है। तीसरा है कि ये प्रेजेंट होती है नेटवर्क के रूप में near nucleus and endoplasmic reticulum, ठीक है। न्यूक्लियस कहाँ पे होगा, अब जैसे ये यहाँ पे न्यूक्लियस है, यहाँ पे Endoplasmic Reticulum है, तो यहाँ पे गोल्जी बॉडीज हो गई, ठीक है। तो ये न्यूक्लियस और Endoplasmic Reticulum के पास में ही स्थित होती है, ठीक है। चौथा पॉइंट है इसके अंदर इट हैज टू फेसेस, पहला है सिस फेस, दूसरा है ट्रांस फेस, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सिस फेस कौन सा है और ट्रांस फेस कौन सा है, ठीक है। ये वाला है सिस फेस और यहाँ पे नीचे की तरफ है ट्रांस फेस, ठीक है। सिस फेस यहाँ पे लिखा है टुवर्ड्स न्यूक्लियस, यानी कि न्यूक्लियस इस तरफ है तो यहाँ पे सिस फेस इसकी तरफ होगा और ट्रांस फेस है वो मेम्ब्रेन होता है Plasma Membrane की तरफ, ठीक है। ये होता है Plasma Membrane यानी कि सेल मेम्ब्रेन की तरफ। ये आपको ये बहुत ही याद रखने की जरूरत है इसके अंदर ये दोनों फेस इसके बारे में, क्योंकि जो सिस फेस है, ठीक है, ये जो सिस फेस है इसके माध्यम से कोई भी मॉलिक्यूल्स या मटेरियल Golgi Body के अंदर आ सकता है, यानी एंट्री करने के लिए, एंट्री करने के लिए जरूरी है सिस फेस की, और एग्जिट करने के लिए जरूरी है ट्रांस फेस की। ट्रांस फेस के माध्यम से एंट्री नहीं होती है और सिस फेस के माध्यम से एग्जिट नहीं होता है। तो ये केवल एंट्री के लिए काम करेगा सिस फेस और एग्जिट के लिए काम करेगा ट्रांस फेस। इसके बारे में मैं नेक्स्ट स्लाइड में आपको फिर और थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगा। इसके साथ में आप देख लीजिए कि यहाँ पे मैंने लिखा है Golgi Apparatus, जबकि मैं आपको बता रहा हूँ Golgi Body. तो ये Golgi body Golgi apparatus कब बन जाता है वो देखते हैं। गोल्जी बॉडीज के साथ में जब वेसिकल्स को हम जोड़ देते हैं, ठीक है, ये जो राउंड शेप है इनको हम इसके साथ में जोड़ देते हैं तो ये बन जाता है Golgi Apparatus, ठीक है। ये पूरा स्ट्रक्चर है वो Golgi Apparatus का है। अगर हम केवल सिस्टर्नी रखें तो ये Golgi Body होगा, और जब सिस्टर्नी के साथ में वेसिकल्स को जोड़ दिया तो ये बन जाता है Golgi Apparatus. तो चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं इसका Function क्या क्या है। यहाँ पे इसका Function लिखे हुए तीन, जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट Function है इसके ट्रांसपोर्ट, मॉडिफिकेशन एंड पैकेजिंग, ठीक है। ये आपको याद रखना बहुत जरूरी है। तीनों को हम एक साथ पढ़ते हैं, समझते हैं कि किस प्रकार ये Function करते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये न्यूक्लियस है, ठीक है, यहाँ पे ये Endoplasmic Reticulum है, और यहाँ पे ये गोल्जी को एपरेटस, ये गोल्जी को एपरेटस है, ठीक है। इसके साथ में वेसिल्स भी है। न्यूक्लियस क्या करता है, एम आर एन ए को भेजेगा, मैसेंजर आर एन ए को भेजेगा Endoplasmic Reticulum के पास में। तो ये जैसे M R N A endoplasmic reticulum को मिलता है तो ये क्या करेगी, प्रोटीन का सिक्रेशन करेगी। अब जितनी प्रोटीन की जरूरत है Endoplasmic Reticulum को है वो उसको यूज करेगी, और जो जरूरत नहीं है वो उसको अपने आप से बाहर निकाल देगी। किसके माध्यम से, वेसिकल्स के माध्यम से, ठीक है, वेसिकल्स के माध्यम से बाहर निकालेगी, उनको स्टोर करेगी। वो अनयूज्ड प्रोटीन है और बिना आ, कोई अभी काम में आने लायक नहीं है। तो ये इसमें वेसिकल्स में आई। वेसिकल्स क्या करेगी, सिस फेस के माध्यम से Golgi Body में एंटर करेगी, ठीक है, सिस फेस के माध्यम से ही अंदर एंटर करेगी। तो यहाँ Golgi Body के अंदर जो ट्रांसपोर्ट हो के सिस फेस के माध्यम से जो वेसिकल आई उसके अंदर प्रोटीन है, तो वो प्रोटीन है तो उसका क्या करेगा Golgi Body, थोड़ा मॉडिफिकेशन करेगा। प्रोटीन के साथ में ये थोड़ा सा कार्बोहाइड्रेट जोड़ देगा, ठीक है, क्योंकि वो केवल प्रोटीन है वो कोई यूज में आने लायक नहीं है, तो ये उसको मॉडिफाई करेगा। तो उसके अंदर कार्बोहाइड्रेट जोड़ दिया, कार्बोहाइड्रेट जोड़ने से वो क्या बन गई, ग्लाइकोप्रोटीन।
ठीक है, प्रोटीन के अंदर कार्बोहाइड्रेट जोड़ देते हैं तो वो ग्लाइकोप्रोटीन बन जाती है। अब ये ग्लाइकोप्रोटीन काम में आने के लिए तैयार है, तो ये Golgi Body क्या करेगा कि उसकी पैकेजिंग करेगा, ठीक है, अभी उसकी पैकेजिंग करेगा, यहाँ पर अच्छे से उसको रैप अप किया, ठीक है, रैप अप किया और फिर उसको फिर से वेसिकल के माध्यम से उसको अटैच किया और उसको ट्रांसपोर्ट कर दिया किसके लिए, सेल मेम्ब्रेन के पास में, ठीक है, उसको सेल मेम्ब्रेन के पास में भेज दिया। यहाँ पे ये है Plasma Membrane, सेल मेम्ब्रेन, यानी सेल मेम्ब्रेन को काफ़ी ज़रूरत होती है ग्लाइकोप्रोटीन की, तो उसने उसके पास में उसको ट्रांसपोर्ट कर दिया। तो इस प्रकार से ये प्रोटीन यहाँ पर आई, प्रोटीन का इसने मॉडिफिकेशन किया और उसको ग्लाइकोप्रोटीन में चेंज कर दिया। ग्लाइकोप्रोटीन को ये कन्वर्ट करता है, सॉरी पैकिंग करता है उसकी और वेसिकल्स के साथ उसको ट्रांसपोर्ट कर देता है Plasma Membrane के लिए, या फिर ऐसे किसी और जगह पर किसी और प्रोटीन की ज़रूरत होती है तो वहाँ पर उसको भेज देता है। जैसे एक होती है सिंपल सिंपल शुगर, ठीक है, सिंपल शुगर वो जब गोल्जी को के अंदर आएगी तो सिंपल शुगर होगी। गोल्जी को क्या करेगा कि उसको कन्वर्ट कर देगा, ठीक है, कन्वर्ट करेगा किसके अंदर, कॉम्प्लेक्स शुगर के अंदर, ठीक है, कॉम्प्लेक्स शुगर के अंदर कन्वर्ट करेगा। कॉम्प्लेक्स शुगर में कन्वर्ट करके जहां पर उसकी ज़रूरत है उसको भेज देता है। तो इस प्रकार से मॉडिफिकेशन किया और उसका ट्रांसपोर्टेशन कर दिया, ठीक है, पैकेजिंग करके ट्रांसपोर्ट कर दिया। तो ये इसका सबसे मोन, मेन इंपॉर्टेंट फंक्शन है। इसके साथ में आप देख सकते हैं कि involve in formation of lysosome with endoplasmic reticulum, यानी कि लाइसोसोम की फॉर्मेशन के लिए भी Endoplasmic Reticulum के साथ मिलकर इन्वॉल्व रहता है। लाइसोसोम के बारे में हम पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो के बाद, नेक्स्ट वीडियो में, और वहाँ पर आपको मैं बताऊंगा कि लाइसोसोम का फंक्शन और उसके जो स्ट्रक्चर है वो कैसा होता है। अगर आपको ये मेरा वीडियो ज़रूर अच्छा लगा, अच्छा लगा तो आप इसको सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाइए, लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपके मन में किसी भी प्रकार का कोई डाउट है, आप क्वेश्चन आंसर करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, वहाँ पर आप इनबॉक्स में मुझे डायरेक्ट मैसेज करके अपना कोई भी डाउट है वो पूछ सकते हैं। मैं जल्दी से जल्दी आपका डाउट है क्लियर करने की कोशिश करूँगा। तो चलिए मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ में, तब तक नमस्कार, धन्यवाद।